अमेरिकी राष्ट्रपति जो बाइडेन ने भारत को UNSC यानी कि यूनाइटेड नेशंस सिक्योरिटी काउंसिल, हिंदी में कहें तो संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद में परमानेंट सीट देने का समर्थन किया है। भारत भी हमेशा यूनाइटेड नेशंस से स्थायी सदस्य बनने की मांग करता रहा है। पीएम मोदी इस वक्त क्वाड समिट के लिए US गए हुए हैं। ऐसे में यह चर्चा फिर से शुरू हो गई है कि भारत को UNSC में स्थायी सीट मिलनी चाहिए। अब ऐसे में ये जानना जरूरी है कि आखिर UNSC में भारत को परमानेंट मेंबर बना दिया गया तो इससे देश को क्या फायदा मिलेगा। लेकिन इससे पहले ये जान लेते हैं कि आखिर UNSC है क्या और इसका परमानेंट मेंबर बनने के लिए क्या-क्या पापड़ बेलने पड़ते हैं। दरअसल United Nation Security Council global level पर सुरक्षा प्रबंधन यानी कि सिक्योरिटी मैनेजमेंट की सबसे बड़ी बॉडी है, जो इंटरनेशनल लेवल पर शांति और सुरक्षा मेंटेन करने का काम करती है। कुल मिलाकर आसान भाषा में कहें तो UNSC ने पूरी दुनिया में शांति बनाए रखने और सामूहिक सुरक्षा के नियमों का पालन कराने का जिम्मा उठाया हुआ है। इसका गठन सेकेंड वर्ल्ड वॉर के बाद 1945 में किया गया था। वर्तमान में UNSC के पांच परमानेंट मेंबर हैं, United States, United Kingdom, France, रूस और चीन, जबकि दो-दो साल के लिए 10-10 नॉन परमानेंट मेंबर चुने जाते हैं। इन्हें चुनने के लिए परमानेंट मेंबर्स के बीच चुनाव होता है। पांच देश एशिया या अफ्रीका से, दो साउथ अफ्रीका से, एक पूर्वी यूरोप और दो पश्चिमी यूरोप या किसी अलग देश से चुने जाते हैं। भारत की बात करें तो भारत आठ बार UNSC का अस्थायी सदस्य रह चुका है, लेकिन दरकार अब UNSC का परमानेंट मेंबर बनने की है। अब सवाल उठता है कि आखिर भारत की राह में रोड़ा कौन बन रहा है और ऐसा क्या करना पड़ेगा कि भारत को UNSC की परमानेंट मेंबरशिप मिल जाए। दरअसल UNSC के पांच में से चार मेंबर्स भारत को UNSC में शामिल करने के फेवर में हैं, जिनमें अमेरिका, रूस, फ्रांस और यूके शामिल है। लेकिन चीन को भारत से दिक्कत है। चीन ये कतई नहीं चाहता है कि भारत उसके बराबरी पर दुनिया के सबसे बड़े मंच पर खड़ा हो। भारत को अगर स्थायी सदस्यता मिल गई तो वह इंटरनेशनल लेवल की पॉलिटिक्स में चाइना के बराबर बन जाएगा। चाइना को इसी बात से दिक्कत है। लेकिन ऐसा नहीं है कि भारत को बिना वीटो परमानेंट मेंबर बनाया नहीं जा सकता, मगर इसके लिए UN charter में संशोधन करना पड़ेगा और इसके लिए परमानेंट मेंबर्स के अलावा दुनिया के दो तिहाई देशों की पुष्टि करवानी होगी। खैर, भारत दुनिया के सभी छोटे बड़े देशों से इसके लिए अच्छे रिश्ते स्थापित करने में तो लगा ही हुआ है। अब बात करते हैं कि अगर भारत को UNSC में स्थायी सदस्यता मिल गई तो इससे देश का क्या फायदा होगा। सबसे पहले तो दुनिया के सामने भारत का भौकाल बन जाएगा। इंटरनेशनल लेवल पर भारत की हर एक बात की वैल्यू और बढ़ जाएगी। भारत को वीटो पावर मिल जाएगी, भारत के बॉर्डर सुरक्षित हो जाएंगे और अगर कोई दूसरा देश भारत पर कभी हमला करता है तो यूएन भारत की पूरी मदद करेगा। भारत चीन के बढ़ते दखल को रोक पाएगा। भारत सहित दुनिया में बढ़ते आतंकवाद को रोकने के लिए भारत की भी भागीदारी होगी। कुल मिलाकर भारत अपनी सुरक्षा के लिए कोई भी कदम उठा सकने में काबिल हो जाएगा। ये जानकारी आपको कैसी लगी हमें कमेंट में ज़रूर बताएं और अगर आप किसी टॉपिक पर डिटेल वीडियो चाहते हैं तो हमें कमेंट बॉक्स में टॉपिक बताएं। वीडियो पसंद आया हो तो लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।